Hello dear students, welcome back to Organized Knowledge Channel और आज की जो वीटियो है उसमें हम discuss करेंगे वरक्षीट नमबर 88, 4 class 9, subject English है और ये वरक्षीट आपके लिए 16th of February 2022 के लिए schedule की गई है और आज की जो वरक्षीट है बच्चों उसमें आपको जो pom दी गई है on killing a tree, की tree जो है उसको किस तरह से मारा जा सकता है तो ये जो वरक्षीट है आपकी, ये same वरक्षीट आपकी schedule की गई है जो की आपकी 15th of February 2022 के लिए schedule की गई थी यानि वरक्षीट नमबर 87 और वरक्षीट नमबर 88 दोनों ही आपकी same वरक्षीट schedule की गई है अब आप जो है, आपको ये schedule की गई है तो इसकी दोबारा से revision कर लीजिए ठीक है, लेकिन question answer को आप चाहो तो avoid कर सकते हो क्योंकि same ही question answer जो है इसमें दिये गई है और अगर दोबारा लिखना चाहो तो well and good आपकी practice भी हो जाएगी तो आएए बच्चो करते हैं वरक्षीट को शुरू और वक्षीट शूकरने से पहले प्ली चैनल को subscribe कर लीजे, बैल आइकन को भी प्रेस कर लो ताकि आप बच्चो को आने वाली वीडियो की notification वो समय से मिल जाए तो देखे क्या दिया गया है आज की वरक्षीट में आउ पार्ट वन है, read the extract given below and answer the question that follow आपको पहले ये extract read करना है और फिर जो questions दे गए हैं उनके answer आपको करने है तो वक्षी शूकरने से पहले प्ली चैनल को subscribe कर दीचे, बैल आइकन को भी प्रेस कर लो ताके आपको आने वाली वीडियो की notification वो समय से मिल जाए तो देखे क्या दिया गया है आज की वरक्षीट में आज की वरक्षीट में बच्चो जो पॉम आपको दी गई है इसमें इसके जो point है वो है जीव पतेल ठीके और वो एक तरह से ironic statement के साथ ironic का मतलब क्या होता है कि कटाक्ष करती हुए ये जो पेड जो काटे जा रही है लोग अपने फायदे के लिए पेड़ो को काट रहे हैं तो इस पॉम के माध्यम से वो कह रही है कि पेड़ो को किस तरह से काटा जाए कैसे उनको मारा जाए ठीक है उनका जो aim है वो है पेड़ों को बचाने का लेकिन वो यहाँ पर उल्टा कह रही है तो इस जो पॉम है इसके अंदर जो point है वो बताते हैं कि किस तरह से पेड़ों को जो है मारा जाए और वो message देना चाहते हैं कि पेड़ हमारी तरह जिन्दा है वो जो है जो पेड़ है उनमें भी जीवन है वो भी हमारी तरह ही grow करते है clear तो देखे no the root is to be pulled out कि पेड़ों को जो है अगर मारना है तो उनकी branches काट दोगे या उनकी तहनिया तोड़ दोगे तो पेड़ नहीं मरेगा पेड़ कब मरेगा पेड़ मरेगा जब उसकी root को जड़ को उखाड दोगे out of the anchoring earth यानि उसकी जड़ को जो है तुमें क्या करना होगा बाहर निकालना होगा anchor का मतलब क्या होता है anchor का मतलब है कि जो जड़ है वो उसको earth में रोके रखती है वो उसको hold करके रखती है anchoring का मतलब होता है hold करना it is to be robed tied and pulled out snap out ठीक है कि उसको जो है तुम्हें क्या करना होगा इसे तुम्हें एक तरह से to be robed tied and pulled out उसको बांद के और पूरी तरह से जमीन के अंदर से ही उखाड देना होगा जैसे रसी से बांद के किसी चीज को खीश देते है न तो ऐसे तुम्हें उसे जमीन से बाहर उखाड के उसको खीश देना होगा clear उसके बाद देखे or pulled out entirely out from the earth cave कि तुम्हें उसे जमीन अर्थ के उखा मतलब क्या है जमीन रूपी जो गुफा है उसको तुम्हें बाहर निकालना है जड़को उस जमीन रूपी गुफा से and the strength of the tree exposed the source white and wet the most sensitive hidden four years inside the earth then the matter of scorching and choking इसका मतलब क्या है कि इस तरह से जब तुम उसको जो है ऐसे उखार दोगे the strength of the tree exposed जो ट्री है उसकी जो strength है वो एक तरह से सामने आ जाएगी बाहर निकल जाएगी the source white and wet कि जो उसके अंदर source का मतलब क्या है कि यहाँ पर जो root है वो उसकी life का क्या है roots उसकी life का source है और उसके अंदर जो white and wet का मतलब कि उसकी जो feelings है वो एक तरह से क्या हो जाएगी वो बाहर आ जाएगी most sensitive hidden जो उसके अंदर जो छुपी हुई feelings है वो सारी बाहर आ जाएगी जैसे ही तुम जो root है उसको उखाड़ कर fake दोगे clear 4 years inside the earth जो की बहुत समय से कहा छुपी हुई है आर्थ के अंदर छुपी हुई है यानि यहाँ पर root के बार में बताया जा रहा है कि root जो है वो जो tree है उसकी strength है उसकी जो सारी feelings है वो किसके साथ जुड़ी है root के साथ जुड़ी है जो उसको hold करके रखता है तो उसको तुम्हें उखाड़ना होगा then the matter of scorching and choking in sun and air scorching का मतलब होता है कि एक तरह से to burn slightly यानि जो जुलसाने वाली होती है और choking का मतलब होता है कि दम घोडने वाली ठीक है ऐसी situation then the matter of scorching and choking कि तब जो जुलसाने वाली एकदम से जलाने वाली या दम घोटने वाली जो धूप होती है उसमें तुम्हें क्या करना है धूप में जो है उसको क्या कर देना है रख देना है in sun and air sun में रख देना है air में बहार रख देना है browning, hardening वो क्या हो जाएगी वो जो है बिलकुल brown हो जाएगी ठीक है और वो बिलकुल एकदम लकड़ी जो है बन जाएगी and twisting, withering and then it is done कि जब तक कि वो जैसे होता है कि सूखने के बाद ऐसे लकड़ी hard हो जाती है twist हो जाती है, मुर जाती है मुर जाती है तो जब तक ऐसा ना हो जाए न तब तक जो है ये मान लो कि पेड जो है वो मरने वाला नहीं है तो तुम्हे कुछी इस तरह से पेड के साथ ट्री के साथ treatment करना है ताकि उसको वो पूरी तरह से मर जाए ultimate उसको अगर तुम्हें मारना है death करनी है उसकी stentia के according जो withering है withering का मतलब क्या है यहाँ पे जो मुर्जाना है वो जो है कैसे होगा scorching heat, sun and air sun and water, oxygen and heat तो इसमें क्या होगा कि sun and air में जो है उसको क्या करना है मुर्जाना है तो b जो है इसका right answer हो जाएगा next देखे in the given stentia the word out and pulled out has been used many times which pointing device is used here तो जब जो words है उनका बार-बार जो है use किया जाता है उसको हम repetition कहते हैं यहाँ पे option दिये गए है metaphor, alliteration personification and repetition तो सही answer क्या रहेगा d answer रहेगा repetition तीक है next देखे दा and then it is done does not refer to then it is done अब यह हो जाएगा यह जो बात है यह किसको refer नहीं कर दी है a dead tree बिलकुल ठीक है then it is done का मतलब क्या है कि यह मर गया है finally the tree is dead finally tree जो है वो मर गया the tree is ready to regrow अब जो है tree ready है regrow के लिए the tree has finished completely tree जो है वो पूरी तरह से finish हो गया तो कौन सा refer नहीं करता c जो है इसको refer नहीं कर रहा है आपे बाकिस के meaning है लेकिन यह c इसका meaning नहीं है ठीक है next देखिए part 3 है answer the following question in 30 to 40 words तो 4 question आपको यहाँ पर दिये गए है 30 to 40 words में इनके answer हमें करने है first question है what is the main message of the palm palm का जो main message है वो क्या है so the palm convey the message that trees are living beings palm जो है वो क्या message करता है कि जो trees है वो भी क्या है हमारी तरह living beings है just like any other form of life it is not easy to kill them उनको मारना इतना आसान नहीं है second according to the point which constitute the strength of a tree the strength of the tree lies in its root जो strength है वो कहां पर लाए करती है root में the root is the source of the tree's life root जो है वो tree का क्या है source है उसकी life का next देखिए question number 3 है what does anchoring earth refer to anchoring earth का मतलब क्या है anchoring earth refer to the roots of the tree that lie inside the earth and play the role of an anchor for the tree to grow they ensure the security of the tree as they nourish it with water and nutrients मैं आपको बताऊंगे एक new app के बारे में जो students में काफी जल्दी popular होती जा रही है चाहे कोई question हो, कोई doubt हो या कोई concept ना समझाए boards हो या चीनीच पढ़ाई में कोई भी दिक्कत आ रही हो तो उसका solution है Philo app आपने doubts को किसी भी time clear करें in these 3 easy steps सबसे पहले इस app को play store या app store से डाउनलोड कर लें अपने phone number से easily sign up कर लें अपने questions का picture लें या उसे type करके submit करें और Philo आपको 60 seconds में इंडिया के top expert से live call पे connect कर देगा आपके question में आप कहाना चाहते हैं कि बल्ब की power कितनी है अगर बल्ब जो है वो 220 voltage पर operate हो रहा है इस battery का जो voltage है वो आपको गवेन है 220 तो ये आपको simple relation होगे यहापर अब अगर कोई आपको और डाउट है तो आपताईए तो गाईस इस अपका डाउनलोड लिंक नीचे description में दे दिया गया है तो ये तरह से जो ट्री है उसको खडा करके रखती है वही उसको strength provide करती है फोर्थ question है how does exposure to sun and air affect the root कैसे root को affect करती है exposure to sun and air when they are uprooted जब अर्थ को uproot कर लिया जाता है and exposed to the sun they become brown वो brown हो जाती है the exposed roots become hardened in the sun and air and wither तो वो hard हो जाती है sun and air की presence में और wither यानिक तरह से मुर्जा जाती है gradually they start withering away finally trees are killed और इस तरह से tree जो है वो मर जाता है ठीके तो ये थी students आपकी आज की बच्चों English की worksheet I hope सभी प्यारे बच्चों को ये clear है कोई भी doubt है तो आप पूछ सकते हो वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को जरूर से like कर दीजे शेयर कर दीजे और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजे so thanks for watching have a nice day कर दीजे बच्चों